तिक टॉक ने क्रिप्टो करेंसीज की एड़रटाइजिन्ग पर उसकी सर्विसीज पर बेन लगा दिया है गुड़ talk करेंसीज के लिए बेर निवस्टरक्राइज के लिए यहाँ बैड निवस्टर किया के लिए आज इसी के बारे में वी बात करेंगे एंड तक बने रही है आई स्टार्ट करते हैं वालकम एवर्यवन मैं हूँ विजय और आज की वीडियो में बात करेंगे टिक टोक के बारे में टिक टोक ने क्रिप्टो करन्सी के ओपर बैन लगा दिया है तो दोस्तों इसके ओपर बात करने से पहले चाहूंग अब ही तक यह क्लियर नहीं हुआ है कि प्राइवेट वीडियो जो बनेंगी क्रिप्टो करन्सी को लेकर क्या उसके ओपर भी बैन होगा या उनके ओपर एक तरह से एल्गोरीधम उनको फेवर नहीं करेगी आपको दिखाने के लिए लिए या उनके इंप्रेशन सर्फ करन करने के लिए इसके ओपर क्लार्टी नहीं है लेकिन प्रोमोशन और उसकी एड़टाइजिंग और किसी भी तरह की एड़टाइजिंग क्रिप्टो करन्सी से रिलेटिड उसके बैन लगा दिया है तो दोस्तों ये बहुत बड़ी न्यूस है इसके बेस पर दूसरे और किबूमोशन और दूसरे सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म भी इससे फोलो कर सकते हैं और काफी सरह नेगटिव न्यूस अड़ीज के रेए कन लेकिन इसका एक रीजन है तो छो newze को लेकर तो चैळों थीरme प्लेफॉर्मिच करें लेकिन अभी अमीद करते है वहन नहीं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा तो तोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर यह है टिक टोक बैं यूजर फ्रॉम प्रोमोटिंग क्रिप्टो करन्सी तो अगर हम नीचे जाए तो टिक टोक ने बेसिकली अनौंस कर दिया है कि क्रिप्टो करन्सी की प्र अगर हम नीचे जाए तो यहां पर बेसिकली उसने क्रिप्टो करन्सी पर ही बैं नहीं लगाया है और जो दूसरी सर्विसी है जैसे लोन की सर्विस हो गई मनी एसेट हो गई क्रेडिट कार्ड हो गई ट्रेडिंग प्लेटफोर्म हो गई फोर एक्सचेंजिज हो गई पि तो कृट करेंशे करें को लेकर बरे में क्रिप्ट करन्सी लेकर बेती है प्लाइब कर रहे हो वागत में पीडिये ती क्रिप्रमोट किई रही थी ठीघ्ठ पर और दूसरा जो मीन कूईड कर और दूसली में से उन को व्यम्त कर अधीड कर जारह से बहुत ज warfare सिंश जारह प्रमॉट कर रहे थे हैं और उसके बेस पर काफी सारे पैसा भी बना रहे थे तो जो बेशिकली वह एक yeah10 जो अपन्जी स्कीम होती है उनको बहुत जयादा प्रम्स किया जा रहे थी तो ये एक अच्छी न्यूज है बागी क्रिप्टो क्रेंसी के लिए क्या बहुत से ऐसे मीम कोई जो डिजर्ब भी नहीं करते हैं जो आज स्टेंड करते हैं जहां उनकी वज़े से मार्राइज बहुत ज़्यादा मैनिप्लेट हो रही थी बहुत से लोग crypto currencies को ऐसे ट्रीट कर रहे थे जैसे ओवरनाइट कोई get rich quick scheme हो तो इसके उसके उपर रोक लगे लिगी, TikTok बहुत बड़ा platform है US और UK में तो वहाँ पर buying power भी बहुत ज़्यादा है, यंगsters बहुत ज़्यादा follow करते हैं यंगsters के अगर 100 डोलर भी डालते हैं तो जो scam कर रहा है उसके लिए बहुत बड़ी amount बन जाती है तो इस हिसाब से मुझे लगता है कि ये good news है cryptocurrencies के future के लिए लेकिन meme coins के लिए बहुत बड़ी bad news है क्योंकि इस article जो ये news आई है इसमें specially dogecoin का नाम लिया गया है आगे आगे जो ये news है इसमें आपको दिखाऊंगा dogecoin के बार में क्या खा गया है तो दूसरा अगर आगे देखें तो इसमें कहा गया है under tick tock advertising policy the company also prohibited ads related to cryptocurrencies in most countries including US or UK US or UK में जो है बैं तो लगा ही है जादा तर और जो दूसरी countries है वहाँ पर भी इसके पर बैल लगा दिया गया है और नीचे जाये तो according to financial times tick tock move come after individual were warned about taking financial information from tick tock over concerned it could be misleading and hurt young savers तो इसमें specially कहा गया है कि जो young generation है वो financial advice ले रही थी tick tocker से जो basically इनका फाइदा उठा रहे थे एक तरह से उनके vulnerability का फाइदा उठा रहे थे उनने मिसलीड कर रहे हैं और जो कि हर्ट कर रहे हैं यंग generation को जिनको अभी जो कि अभी 18 साल के 16 साल के हैं उन्हें भी दुनियादारी का कुछ पता भी नहीं है लेकिन वो financial advice किसे ले रहे हैं तो यह स्पेशली यह पर यह पर कहा गया है और अब नीचे जाएं तो यह कि है यह अभी अवांट आफ इस ब्रेंडेड ब्रेंड कंटेंट उनी तो यह पर स्पेशली आप वर्ली इंफॉर्म्ड कमेंटेटर्स जिनको जो की बैसिकली एक तरह से मिसिंफोर्मेशन दे रहे थे टिक्टोक पर कि उनके अपने फोलोवर्स को उनको गैट रिच कुए स्कीम के बारे में बता रहे हैं उने बैसिकली सपने दिखाकर उने अफिलियेट लिंक्स पर लेके जाते हैं एक्जामपल के तोर पर जैस उनको इसके पर रिचिस्टर होते हैं तो वो बैसिकली एफिलियेट लिंक के तुरू भी पैसा बना रहे थे तो यहां पर यह कहा गया है अब आते हैं डोज को इनके बारे में क्या गया है कहा गया है यहां पर स्पेशली दोज को इंक्रीप्टो कोइन का नाम लिया गया है कि बहुत से टिकटोकर के प्राइस को पंप कर रहे थे इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाए थी किक टोकर्स कैसे market को manipulate कर रहे हैं कैसे cryptocurrencies को pump करने में लगे हुए कैसे dump करने में लगे हुए उसके लिए मैंने वीडियो बनाई थी अगर आपने वो नहीं देखी है तो link आपको description में मिल जाएगा या i button पर click करके भी आप उस video को देख सकते हैं तो basically दोस्तों यह जो है यह news आई है यह बहुत बड़ी news है meme coins के लिए और बाकी दूसरी cryptocurrencies के लिए भी इससे फायदा सबसे बड़ा यह होगा कि जो दूसरी cryptocurrencies जो mainstream cryptocurrencies है उनकी manipulation कम हो सकती है और दूसरा जो meme coins है जैसे कि यह Doge coin हो गया Shiba Inu हो गया दूसरे जो meme coins है जिनको highly pump किया जा रहा था social media पर खास करके TikTok पर वो रुख जाएगा उनकी manipulation रुख जाएगी उनका pump or dump भी रुख जाएगा कम्प्लीट ही नहीं रुखेगा लेकिन उसमें कमी आ जाएगी क्या होता है यह जो scammers है यह एक प्लेटफॉर्म छोड़के फिर दूसरे प्लेटफॉर्म पर जाएगा तो यह YouTube पर आ जाएगे या किसी दूसरे फेस्बुक पर करेंगे तो इनका जो काम है वो scammers का जो काम है वो तो स्कैम करते नहीं किसी ना किसी तरीके से लेकिन काफी हाथ तक जो है क्रिप्टोकरंसी इन्रस्ट्री है उसके लिए तो दोस्तों यह थी चोटी सी इंफोर्मेशन टिक टोक के क्रिप्टोकरंसी के ओपर बैन को लेकर उमीद आए वीडियो आपको पसंद आए होगी पसंद आए तो इसे लाइक जरू करिएगा शेयर जरू करिएगा और अगर